बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel. आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ कि mooli ka paratha कैसे बनाया जाता है, इसको कैसे क्रिस्पी किया जाता है, कि कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जो अमूमन लोग करते हैं इसलिए उनके पराठे में करारापन नहीं आता। रेसिपी को लास्ट तक देखिएगा, एक एक स्टेप को बिल्कुल मेरी तरह फॉलो कीजिएगा तो इंशाअल्लाह आपका paratha बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनेगा। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पर मैंने मूलियाँ ले ली हैं 400 ग्राम। आप अपनी क्वांटिटी के मुताबिक ले सकते हैं, जितनी भी आपने पराठे बनाने हों। उनको मैंने अच्छे से धोकर उनको पील ऑफ कर लिया था और अब मैं इनको कर रही हूँ ग्रिट, किसी भी ग्रेटर की मदद से, यानी कि इनको अच्छे से हम कद्दूकश कर लेंगे।
अब जो कद्दूकश की हुई मूलियाँ इसमें से हमने थोड़ी क्वांटिटी में उठानी है और इसको अच्छे से निचोड़ कर इसका पानी हमने निकाल लेना है। जितना ज़्यादा ज़ोर लगा के पानी सारा निकाल लेंगे उतनी ही जो पराठे हैं वो क्रिस्पी बनेंगे और अच्छे बनेंगे। और अगर इनके दरमियान जो है पानी रह गया, हमने इसको निचोड़े बगैर बनाया तो जो पराठे हैं वो आपके सारे टूट जाएंगे, जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। सारी मूलियों में से पानी निकाल दिया। अब इसमें डालूँगी मैं one teaspoon red chilli powder, one four teaspoon हल्दी पाउडर, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून खुश्क धनिया पाउडर और वन टीस्पून सूखी हुई मेथी। अब इसमें मैं डालूँगी फ्रेश कटा हुआ ढेर सारा हरा धनिया। खूबसूरती के लिए बहुत अच्छा लगता है, इसको लाजमी इस्तेमाल करें। और अब इसको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। इसमें मैं डालूँगी वन टेबलस्पून घी। कोई सा भी घी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये क्रिस्पीपन लाता है पराठों के अंदर, बहुत ही टेस्टी, इससे पराठे का जो टेस्ट है वो अच्छा बन जाता है। अब मैंने पेड़े कर लिए हैं मीडियम साइज़ के, बहुत ज़्यादा छोटे या बहुत ज़्यादा बड़े पेड़े नहीं करने। एक पेड़ा मैंने उठाया है, इसके नीचे खुश्का लगाकर इसको अच्छे से बेलेंगे। जिस तरह हम नॉर्मल रोटी बना रहे होते हैं वैसे हमने इसको बेलना है और नीचे हमने खुश्का लगा देना है ताकि ये काउंटर के साथ चिपके ना। अब बेलने की वजह से इसको हमने बेलना है। इसकी लेंथ आप देखिएगा, इसको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना, बस जिस साइज़ का मैं रख रही हूँ उस साइज़ का आपने रख लेना है। और एक और पेड़ा ले लेना है, उसको भी सेम इसी साइज़ का हमने रखना है। अब जो मूलियों का मिक्सचर मैंने बना के रखा था वो हम इसके ऊपर लगाएंगे। इसको अच्छे से भरना है ताकि जो paratha है वो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार बने। अच्छे से भरना है हमने इसको, इसके साइडों पर भी और इसके सेंटर से भी, सारी जगह पर अच्छे से हमने सारी मूलियों को इस तरह से फैला देना है ताकि जब हम इसको बेलें तो हर जगह पर मूलियों का मिक्सचर पहुंच जाए, जो बहुत ही टेस्टी लगता है।
और जो दूसरा पेड़ा मैंने बेल कर रखा था वो इसके ऊपर रख दूँगी और इसकी साइड्स को अच्छे से हम जोड़ देंगे ताकि ये बनाते वक्त टूटे ना और जो मूलियाँ हमने लगाई हैं वो बाहर ना आए। अच्छे से मैं इसको जोड़ दूँगी और जोड़ने के बाद इसको बेल लूँगी। जिस तरह हम नॉर्मल रोटी बेलते हैं वैसे इसको बेलना है। तवे को मैंने रख दिया है और इसको मैंने हल्का सा गर्म करके इसके ऊपर घी लगा दिया था और इसके ऊपर रख दिया है Paratha. इसकी जो फ्लेम है वो मैंने बिल्कुल स्लो कर दिया है। स्लो फ्लेम पर हम Paratha बनाएंगे तो वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और बिल्कुल जलेगा नहीं। इसकी साइड को चेंज करते हैं और इसके ऊपर अब लगाते हैं घी। आपके पास घी अगर अवेलेबल हो तो घी इस्तेमाल कीजिएगा, अदरवाइज़ मक्खन या ऑयल कुछ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी साइड को चेंज करते हैं तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगा इंशाल्लाह। अगर हम फ्लेम स्लो पर बनाएं तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, अदरवाइज़ अगर ज़्यादा हाई फ्लेम पर बनाएंगे तो ये जल जाएगा, जो कि लुक वाइज में इतना अच्छा नहीं लगता। बस इसको अलटते पलटते हुए हमने इसको अच्छे से पका लेना है ताकि किसी भी साइड से ये कच्चा ना रहे और इसकी हर साइड बिल्कुल क्रिस्पी और अच्छे से पक जाए। Paratha हमारा बन गया। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे और दूसरा Paratha भी तवे पर रखते हैं, उसको भी सेम उसी मेथड से बनाएंगे। जिन लोगों से पराठे अच्छे नहीं बनते, टूट जाते हैं या क्रिस्पी नहीं बनते, तो वो लोग इस रेसिपी को ट्राई करें इसी तरह से बिल्कुल, तो इंशाल्लाह उनके पराठे बहुत अच्छे बनेंगे, टूटेंगे भी नहीं और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। इस पर भी हम घी को अप्लाई कर देंगे और इसको अच्छे से हम जब तक Paratha क्रिस्पी ना हो जाए पकाते रहेंगे और अच्छे से जब तक पक ना जाए इसको पकाना है ताकि कच्चा Paratha बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ये इसकी दोनों साइडों को अच्छे से हमने स्लो फ्लेम पर पकाना है। इसको भी हम उसी प्लेट में निकालेंगे। तो दोनों पराठे हमारे माशाल्लाह से तैयार हो गए। अब इसको दिखाती हूँ फाइनल लुक। तो माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही क्रिस्पी गर्मा गर्म मूली के पराठे तैयार हो गए हैं। रेसिपी को लाजमी ट्राई कीजिएगा। लंच बॉक्स में बच्चों को बना के दें, ब्रेकफास्ट में बनाएं, डिनर में बनाएं, जैसे भी आपकी मर्ज़ी है बनाकर ट्राई करें। इंशाल्लाह आपको रेसिपी लाजमी पसंद आएगी। मिलते हैं अगली वीडियो तक, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।